दोस्तों नमस्कार, Physics Hindi यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं लाया हूँ 2020 के लिए एक और महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि कक्षा बारहवीं के लिए है और सारणिक से लिया गया है। देखिए ये क्वेश्चन है क्या, आपको दिया गया है कि सिद्ध कीजिए कि A A plus B, A plus B plus C, two A, three A plus two B, four A plus three B plus two C, three A, six A plus three B, दस ए धन छः बी धन तीन सी बराबर ए की घात तीन। ये आपको सिद्ध करना है। देखिए इसके लिए हम क्या करें, इसके लेफ्ट हैंड साइड को हम लेके चलते हैं। लेफ्ट हैंड साइड है ए, दो ए, तीन ए, ये ए प्लस बी, ये तीन ए प्लस दो बी, ये हमारे पास छः ए धन तीन बी, ये हमारे पास A plus B plus C, ये हमारे पास four A plus three B plus two C, ये हमारे पास दस ए धन छः बी धन तीन सी, ये हमारे पास है। इसको हम लेके चलें। अब इसको लेके चल रहे हैं। अब इसके लिए हम क्या करें, हमें चाहिए ए की घात तीन। तो हम देख रहे हैं ये ए वन रो में है, वन कॉलम में है, तो इस कॉलम से ए बाहर निकाल लें। ए को हमने बाहर निकाल लिया, यहाँ बच जाएगा वन टू थ्री, यहाँ बच जाएगा हमारे पास A plus B, three A plus two B, ये हो जाएगा six A plus three B, यहाँ हो जाएगा हमारे पास A plus B plus C, ये हमारे पास four A plus three B plus two C, ये हमारे पास दस ए धन छः बी धन तीन सी, ये हमारे पास है। ए को हमने कॉमन निकाल लिया। अब इस आव्यूह में हम अधिकांश जगह ज़ीरो लाने की कोशिश, इस सारणिक में हम अधिकांश जगह ज़ीरो लाने की कोशिश करें तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इस वन में टू का गुणा करें, इसमें से घटा दें तो ये ज़ीरो हो जाएगा। इस वन में टू थ्री का गुणा करें, इसमें से घटा दें तो ये ज़ीरो हो जाएगा। हमने क्या करना है कि आर टू में से घटाना है आर वन में दो का गुणा करके, दैट्स मीन्स ये ए तो हमारा है ही, ये हो जाएगा हमारा वन। इसमें हमें क्या करना है, इसमें दो का गुणा करके हमें यहाँ से घटाना है, तो दो में से दो घट जाएगा। यहाँ पर भी हमें तीन में से तीन घट जाएगा, इसमें तीन का गुणा करा, इसमें घटा दिया। ये हमारे पास है ए प्लस बी। अब सेकेंड रो है हमारा, इसका भी three A plus two B, इसमें से घटाना है ऊपर वाला जो है ए प्लस बी, इसका दो का गुणा करके। और थर्ड रो में से हमें घटाना है, थर्ड रो हमारे पास six A plus three B, इसमें से घटाना है तीन का गुणा करके थ्री ए प्लस बी। ठीक ऐसे ही यहाँ हमारे पास A plus B plus C ये है ही हमारे पास, ये हमारे पास four A plus three B plus two C, इसमें से हमें माइनस करना है दो का गुणा करके A plus B plus C को। ठीक वैसे ही दस ए धन छः बी धन तीन सी में से माइनस करना है तीन का गुणा करके A plus B plus C को, ये करना है। अब इसके बाद हम इस सारणिक को सॉल्व करें तो सॉल्व करने पर हमें मिलेगा यहाँ पर ए, ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा ज़ीरो, ये हो जाएगा ज़ीरो, ये हो जाएगा हमारे पास ए प्लस बी। इस कोष्टक को खोलें तो three A plus two B minus two A minus two B, ये हो जाएगा हमारे पास छः ए धन तीन बी ऋण तीन ए ऋण तीन बी। आगे इसको और सॉल्व करें तो यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास four A plus three B plus two C. अच्छा, यहाँ पर हमने जो किया वो संक्रिया लिख दें। संक्रिया क्या करी, क्या करी हमने, सी टू में C two minus two C one व सी थ्री में C three minus three C one, ये संक्रिया हमने करी तो संक्रिया लिख दी। अब इसमें हम इसको सॉल्व करें तो ये है four A plus three B plus two C minus two A minus two B minus two C, यहाँ पर हो जाएगा ten A plus six B plus three C minus three A minus three B minus three C, ये हमारा पूरा आव्यूह हो जाएगा सारणिक। इसके बाद इसको और सॉल्व किया जाए तो ये हो जाएगा ए वन जीरो जीरो, ये हमारे पास A plus B two B plus में माइनस में कट जाएगा, थ्री ए में से टू ए जाएगा बच जाएगा एक ए। अब यहाँ पर थ्री बी प्लस में थ्री बी माइनस में कट जाएगा, सिक्स ए में से थ्री ए जाएगा हमारे पास बच जाएगा थ्री ए। यहाँ से देखें तो टू सी प्लस में टू सी माइनस में ये कट जाएगा। अब इसको और सॉल्व करें तो यहाँ देखें ये आपका फोर ए, फोर ए में से टू ए जाए, ऊपर वाला ये है हमारे पास A plus B plus C, तो यहाँ तो सबसे पहले A plus B plus C आ जाएगा, फोर ए में से टू ए जाएगा हमारे पास बच जाएगा टू ए, थ्री बी में से टू बी जाएगा तो हमारे पास बच जाएगा प्लस बी। यहाँ देखें तो थ्री सी से ये थ्री सी कट जाएगा, दस ए में से तीन ए जाएगा बच जाएगा हमारे पास सात ए, छः बी में से तीन बी जाएगा तो हमारे पास बच जाएगा तीन बी। अब इसके बाद इसका हमें प्रसार करना है, तो इसके प्रसार को करने के लिए हम क्या करेंगे, अब इसके प्रसार को कैसे करें देखें। इसके प्रसार को करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये ए है ही, अब वन ये पूरा कॉलम छूट जाएगा, ये पूरी रो छूट जाएगी जब हम वन का गुणा करेंगे इंटू वन। अब हमारे पास क्या बचता है, ये ए, ए का गुणा हो जाएगा काय से, सात ए धन तीन बी से माइनस ये हमारे पास तीन ए, इसका गुणा हो जाएगा हमारे पास दो ए धन बी से। चलिए इसका गुणा करें तो ए, ए का गुणा जब सात ए से होगा तो सात ए की घात दो धन ये हो जाएगा तीन ए बी ऋण तीन दूनी छः ए की घात दो ऋण तीन ए बी, तीन ए बी से तीन ए बी कट जाएगा, हमारे पास बचेगा ए। फिर यहाँ पर है हमारे पास क्या, सात ए की घात दो ऋण छः ए की घात दो, सात ए की घात दो में से छः ए की घात दो घट जाएगा, हमारे पास बच जाएगा ए की घात दो, और ए की घात दो का ए की घात दो से गुणा हो जाएगा तो ए की घात तीन। यही था हमारा राइट हैंड साइड। तो हम लेके चले थे लेफ्ट हैंड साइड को, हमने दिखा दिया राइट हैंड साइड के बराबर, हैंस प्रूव्ड। यही हमें सिद्ध करना था। इसमें क्या है, हमें एक सारणिक दिया गया है, उसका मान ज्ञात करना है। देखिए दिया गया सारणिक हमारे पास क्या है, वह है one one one, B C C A A B, A into B plus C, B into C plus A, C into A plus B. ये हमें एक सारणिक दिया है, हमें इसकी वैल्यू निकालना है। देखिए इसकी वैल्यू हम कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले हमें ये ए बी प्लस सी इनका मल्टीप्लिकेशन कर दें, इनका गुणा कर दें, ये वन, ये वन, ये वन, ये हमारे पास बी सी सी ए, ये है ए बी। ए का गुणा जब बी से करेंगे ए बी प्लस ए का गुणा सी से करेंगे ए सी, बी का गुणा जब सी से करेंगे बी सी प्लस ए का गुणा जब बी से करेंगे ए बी, सी का गुणा जब ए से करेंगे ए सी प्लस सी का गुणा जब बी से करेंगे तो बी सी, ये आ गया। अब हम देख रहे हैं थर्ड कॉलम में ये ए बी है प्लस ए सी है, ये बी सी है, ये ए बी ए सी ए बी। जब हम यदि सेकेंड कॉलम को थर्ड कॉलम में जोड़ दें तो हमारे पास पूरे कॉलम में सेम संख्याएं आ जाएंगी। देखिए कैसे, वन वन वन, ये हमारे पास है बी सी, ये सी ए, ये हमारे पास ए बी, ये हमारे पास A B plus A C, इसमें जोड़ दिया हमने बी सी, ये हमारे पास B C plus A B plus इसमें जोड़ दिया सी ए या ए सी, ये हमारे पास A C plus B C, इसमें जोड़ दिया हमने ए बी। हमने क्या किया है, हमने सी थ्री में C three plus C two से अर्थात थर्ड कॉलम में दूसरे कॉलम को जोड़ दिया।
देखिए अब डेल्टा बराबर वन वन वन, ये बी सी, ये सी ए, ये है हमारे पास ए बी। इसको लिख सकते हैं A B plus B C plus C A, ठीक ऐसे A B plus B C plus C A, और ऐसे इसको A B plus B C plus C A, अर्थात A B plus B C plus C A हमारे पास तीनों कॉलम में पू, पूरे कॉलम में आ गया। इसको हम क्या करें, बाहर निकाल लें, A B plus B C plus C A, इसको बाहर निकाल लिया, हमारे पास बच जाएगा एक एक एक, B C C A A B, और यहाँ वन वन वन। और हम जानते हैं कि यदि किसी सारणिक के दो पंक्तियाँ या दो स्तंभ आपस में बराबर होते हैं तो उस सारणिक का मान शून्य होता है, अतः इस सारणिक का मान शून्य हो जाएगा, चूँकि सी वन बराबर है सी थ्री, और जब हम शून्य का इसमें गुणा करेंगे तो ये जीरो आ जाएगा, अर्थात हमें मान निकालना था तो इसका मान आ जाएगा ज़ीरो। इसमें देखिए आपको क्या करना है, आपके पास है एक सारणिक, वह है A minus B minus C two A two A two B B minus A minus C two B two C two C C minus A minus B बराबर इसको A plus B plus C के होल क्यूब के बराबर सिद्ध करना है। चलिए देखें इसको क्या करें, तो इसके लिए हम क्या करें, जो हमारा आर वन है, आर वन में हम are to और आर थ्री को जोड़ दें, तो यह है आपका A minus B minus C, इसमें जुड़ जाएगा हमारा टू बी, इसी में जुड़ जाएगा हमारा टू सी। अब ये हमारे पास टू ए, इसमें जुड़ जाएगा B minus A minus C और इसमें जुड़ जाएगा हमारा टू सी। एक और अवयव है हमारे पास, वो है हमारे पास टू ए, इसमें जुड़ जाएगा two B plus C minus A minus B. बाकी ये अवयव टू बी जहाँ के तहाँ, ये है हमारे पास B minus A minus C और ये हमारे पास टू बी, ये है two C, two C, C minus A minus B, ये आपका सभी जहाँ के तहाँ। अब इसको सॉल्व करें तो इसको सॉल्व करने पर ये हमारा ए जहाँ के तहाँ, ये है दो बी, बी में से दो बी में से एक बी जाएगा, हमारा बच जाएगा बी, वो भी प्लस में, टू सी में से एक सी घट जाएगा, बच जाएगा हमारे पास सी। ऐसे यहाँ है, ये हमारे पास दो ए, दो ए में से एक ए जाएगा तो हमारा बच जाएगा केवल ए, फिर ये प्लस बी, तो ये प्लस बी, ये दो सी में से एक सी जाएगा तो हमारे पास बच जाएगा प्लस सी, दो ए में से एक ही घट जाएगा बच जाएगा एक ए, दो बी में से एक बी घट जाएगा बच जाएगा बी, और ये हमारे पास प्लस सी, ये हमारे पास दो बी, ये B minus A minus C, ये हमारा दो बी, ये है हमारे पास दो सी, यहाँ पर भी हमारे पास दो सी, ये हमारे पास c minus a minus b. अब हम देख रहे हैं कि a plus B plus C पूरा ऊपर एक रो में आ गया, तो उसको हम क्या करें, कॉमन निकालें। यहाँ जो हमने संक्रिया करी है वो यहाँ पर हमने लिख दें। तो हमने क्या करा है, आर वन में R one plus R two plus R three से ये संक्रिया करी। अब हमें क्या करना है, A plus B plus C पूरे से कॉमन निकालना है। हमारे पास बच जाएगा यहाँ पर one two B two C, यहाँ पर भी वन, ये है B minus A minus C two C, ये है वन, यहाँ टू बी और C minus A minus B, ये बच जाएगा। अब इसके बाद हम अधिकांश अवयवों को ज़ीरो बनाने की कोशिश करें, तो इसके लिए हम क्या करें, इस फर्स्ट कॉलम में से सेकंड को माइनस कर दें, तो यह A plus B plus C first column में से सेकंड को, तो वन में से वन घट जाएगा। फिर इसके बाद टू बी में से B minus A minus C घट जाएगा और यह टू सी, तो इसमें से हमारा टू सी और घट जाएगा। इसी प्रकार सेकंड कॉलम में से थर्ड कॉलम यानी B minus A minus C से टू बी घट जाएगा और टू सी से C minus A minus B घट जाएगा। ये हमारा थर्ड कॉलम जो कहते हो two B C minus A minus B. हमने क्या किया है यहाँ पर, सी वन में C one minus C two व सी टू में C two minus C three से ये हमने यहाँ पर ये किया है। घटाने के बाद हमारे पास बच जाएगा यहाँ पर A plus B plus C, ये हो जाएगा हमारा ज़ीरो। इसको कोष्टक को खोल दें तो ये है हमारा two B minus B plus A plus C. इसके बाद और सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा टू सी में से टू सी जाएगा ज़ीरो, यहाँ भी हो जाएगा ज़ीरो। ये हमारे पास B minus A minus C minus two B और ये हमारे पास two C minus C plus A plus B, यहाँ पर हो जाएगा वन टू बी और C minus A minus B ये हमारे पास है ही। जब हम आगे इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास A plus B plus C, ये है ज़ीरो, टू बी में से एक बी घट जाएगा बी, अर्थात ये हो जाएगा A plus B plus C, ये है ज़ीरो, यहाँ पर भी ज़ीरो, टू बी में से एक बी जाएगा माइनस बी और माइनस का निशान यदि हम कॉमन निकाल लेंगे तो अंदर बच जाएगा A plus B plus C, ये ए ये प्लस बी, टू सी में से एक सी जाएगा तो बच जाएगा हमारे पास plus c, one two b, ये गया c minus a minus b. अब इस पूरे कॉलम में ए प्लस बी आ रहा है तो हम a plus b plus c को कॉमन निकाल लें। एक a plus b plus c ये है हमारे पास पहले से, हमने एक a plus b plus c first column से और सेकेंड कॉलम से भी हमने a plus b plus c बाहर निकाल लिया। अंदर बच जाएगा zero one zero zero minus one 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 two b c minus a minus b, ये बच जाएगा हमारे पास। जब आगे इसको सॉल्व किया जाएगा तो a plus b plus c इसको अपन तीन बार गुणा है तो इसका हम इसको क्यूब लिख सकते हैं इनटू अब जो हमारे पास बचा हुआ है zero one zero zero minus one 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 two b c minus a minus b, ये हमारे पास ये बचा। अब इसका प्रसार कर दें तो ये a plus b plus c इसका क्यूब है। जब हम इसमें प्रसार करेंगे तो इस जीरो से करेंगे तो ये ज़ीरो हो जाएगा, इसका भी ज़ीरो, इस वन का गुणा करेंगे तो ये ज़ीरो हो जाएगा, ये ज़ीरो ये छूट जाएगा। अब हमारे पास वन बचा तो वन का गुणा हम वन से करेंगे, माइनस माइनस वन का ज़ीरो से करेंगे ज़ीरो, तो ये हो जाएगा a plus b plus c इसकी घात तीन, एक का गुणा किया तो यही संख्या आ गई, इंटू वन, अर्थात a plus b plus c इसकी घात तीन, और यही है हमारा राइट हैंड साइड। हम लेके चले थे लेफ्ट हैंड साइड को, हमने दिखा दिया राइट हैंड साइड के बराबर, और यही हमें प्रूफ करना था।